नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज हम वृषभ राशि वालों के लिए अप्रैल 2024 राशिफल कैसा रहेगा इसके विषय में चर्चा करेंगे। और वृषभ राशि वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी इस महीने प्राप्त होने वाली है। उसके लिए तीन ग्रहों की बहुत जबरदस्त परिस्थिति आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से बनी हुई है। सबसे पहले तो मैं आपके लग्नेश शुक्र की परिस्थिति के बारे में बात करूँगा। वो मीन राशि में उच्च के होकर के गोचर कर रहे हैं और जब भी कोई ग्रह उच्च में राशि में गोचर करता है तो अपने प्रभाव जिन जिन भावों का वो स्वामी होता है वहां देना शुरू कर देता है। शुक्र की परिस्थिति बहुत उत्तम है तो लगन का और छठे भाव का परिणाम देगा। उसके पश्चात जो बहुत अच्छी परिस्थिति यहाँ पर मंगल और शनि की युति है। हालाँकि कुछ लोग कह रहे होंगे कि आपको इसमें परेशानी हो सकती है, परंतु सप्तम जो मिनी कर्म स्थान होता है, जो हमारा दशम स्थान कर्म स्थान है, उससे दशम से दशम भावात भावम के सिद्धांत के अनुसार सप्तम भाव भी हमारे कर्म को निर्धारण करता है। तो दोनों केंद्र भाव के स्वामियों का आपस में संबंध है। भाग्येश शनि के साथ इसका संबंध हो रहा है आपके मंगल का, ये भी आपके लिए बहुत उत्तम परिस्थिति लेकर के आएगा। उसके पश्चात जो तीसरी परिस्थिति है वो आपका सूर्य महाराज, जो वर्त, जो इस महीने जो गोचर उनका रहने वाला है, वो मेष राशि में, जो उच्च की राशि है, मंगल की राशि में जाकर के बहुत जबरदस्त आपके जीवन में ऊर्जा का संचार करेंगे, जीवन में ज्योति, लाइट, प्रकाश, डायरेक्शन आपको प्रोवाइड करेंगे। तो विस्तार में मैं इसकी चर्चा करता हूं। सबसे पहले मैं आपके लग्नेश शुक्र के प्रभाव के बारे में बात बताता हूं। इस महीने वृषभ राशि वाले आप मान के चलिएगा कि आपके जीवन में सुख, भोग, वैभव, आनंद की जो भी चीजें आप सोच सकते हैं वो आपको प्राप्त होंगी। जो भी आपकी अभीष्ट इच्छाएं हैं, जो भी आपके डिजायर्स हैं, जो भी आप सोचते हैं कि मुझे ये प्राप्त हो जाए, फिर चाहे वो आपकी नौकरी की बात हो, रोजगार की बात हो, कोई मकान लेने की कोई बात हो, शादी विवाह की हो, लव मैटर्स में किसी के साथ संबंध आगे बढ़ाने हैं, कोई संबंध विच्छेद हो गया था, पार्टनरशिप टूट गई थी, वो सभी के सभी शुक्र महाराज इस गोचर में आपको वापस दिलाएंगे। तो बहुत खुशियों भरा ये समय आपके लिए रहने वाला है वृषभ राशि वालों के लिए। शत्रुता खत्म करेगा आपके जीवन में, प्रेम का, सौहार्द का वातावरण बनेगा, पार्टनरशिप से जैसे मैंने कहा ये लाभ दिलाएगा। और कोई रोग अगर आपको इस समय पहले चल रहे होंगे तो रोगों से भी यहाँ पे आपको निवृत्ति यहाँ पे प्राप्त होती हुई नजर आएगी। शुक्र का संबंध राहु के साथ होना है, बुध के साथ वहां पर होना है आपका मीन राशि में। तो उसका मतलब है कि आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति आएगा जो धर्म से अलग हो, कि जाति से अलग हो, या विदेश से कोई संबंध आपको यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो वृषभ राशि वालों के लिए कोई ऐसी मित्रता जो आपके लिए बहुत लाभ का सौदा हो सकती है, इस गोचर में इस महीने अप्रैल में आपको मिलेगी। बहुत उत्तम परिस्थिति है। जैसे मैंने मित्र की बात कही, वही कोई सखा है, उसके अलावा कोई बड़ा अग्रज है, कोई कोई बहुत इन्फ्लुएंशियल आदमी है, जो बहुत प्रभावशाली व्यक्ति है, ऐसा व्यक्ति इस महीने आपके जीवन में आएगा और आपके काम को आगे बढ़ाएगा, ऐसी दिखाई दे रहा है। और साथ ही साथ आपका व्यक्तित्व भी इस महीने बहुत निखार पर है, प्रचंड निखार, प्रचंड आपका जो ऑरा है, जो आपकी पर्सनैलिटी है, उसका प्रभाव दूसरों पर पड़ता हुआ नजर आएगा और उसकी वजह से फिर आपके काम सारे सिद्ध होते हुए नजर आएंगे। तो शुक्र की ये परिस्थिति आपके लिए इस प्रकार के शुभ लाभ देकर के आएगी।
अब अगला ग्रह जिसको मैं विशेष तौर पर देख रहा हूं वो है मंगल की परिस्थिति। तो मंगल, जैसे मैंने कहा कि कर्म क्षेत्र का दूसरे कर्म क्षेत्र के स्वामी के साथ, भाग्येश के साथ उसका संबंध हुआ है। तो इस महीने वृषभ राशि वाले अगर कोई नौकरी बदलना चाह रहे हैं, चेंजेस करना चाहते हैं, तो मंगल और शनि की युति से आपको कोई नया रोजगार यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। और क्योंकि मंगल जो होता है वो थोड़ा सा हिंसक है, क्रूर ग्रह होता है, तो अपने काम निकालने के लिए किसी भी एक्सटेंट तक या किसी भी हद तक आप इस महीने जा सकते हैं। बहुत ऊर्जा है आपके पास इस समय, बहुत एनर्जी है, बहुत पराक्रम करने की भावना इस समय मंगल महाराज आपके कर्म क्षेत्र के स्वामी शनि को देंगे, तो आप कुछ भी करके इस समय अपना लक्ष्य हासिल कर सकते हैं। तो ये रुकने का समय नहीं है। जो कुछ भी आपने सोच रखा है, चाहे वो नौकरी को परिवर्तन करना है, नई इंडस्ट्रीज खोलनी है या नया कोई भी प्रोफेशन करना चाहते हैं, तो वृषभ लगन वाले या राशि वाले, जैसे भी आप इसको समझना चाहें, ये हर तरह से आपको रोजगार के लिए इस प्रकार की ऊर्जा दे रहा है कि आप अपना काम किसी भी रूप में सिद्ध कर लेंगे। और कोई भी व्यक्ति ये मान के चलेगा वृषभ राशि वालों से वर्तमान में अगर कोई शत्रुता रखता है, कोई उनको परेशान कर रहा है, तो उसको मुंह की खानी पड़ेगी, बहुत बहुत नुकसान झेलने पड़ेंगे उस व्यक्ति को जो वृषभ राशि वालों के साथ वर्तमान में कोई इस प्रकार का प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश करेगा। और विदेशों से भी जो लोग विदेशों में बसे हुए हैं, क्योंकि शनि की जो एक दृष्टि है वो बारहवें भाव में है और मंगल का प्रभाव मंगल की राशि पर जब आएगा तो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होने वाली है वो विदेशों से जो लोग रहते हैं या विदेशों में कोई संबंध है आपका, उनके लिए बहुत खुशखबरी होगी। रोजगार के लिए बहुत उत्तम अवसर उनके लिए बन रहे हैं, नया रोजगार वहां पे शुरू हो सकता है, या जॉब वो लोग चेंज करना चाहते हैं, या कोई दिक्कतें चल रही है आपको प्रोफेशन करियर में, तो वृषभ राशि वालों के लिए वहां ये परिस्थितियां बहुत उन्नत, बहुत प्रशस्त यहाँ पर नजर आ रही है। तो कर्म क्षेत्र को, कार्य क्षेत्र को और भाग्य की पूर्ण रूप से बल इस समय वृषभ राशि वालों को इस महीने मिलने वाला है मंगल और शनि की युति के द्वारा। तीसरी परिस्थिति जो मैं बात कर रहा था वो मैं सूर्य ग्रह की बात कर रहा था। सूर्य महाराज आपके चतुर्थ स्थान के स्वामी होते हैं, जो हमारा घर होता है, घर की चार दीवारी है, उसके स्वामी उच्च के हो गए हैं मेष राशि में, जहां वो पूर्ण रूप से प्रकाश फैलाते हुए नजर आएंगे। तो सबसे पहले तो ये आपको जो फायदा देने वाले हैं वो घर में, घर में कोई भी अगर परेशानी दिक्कतें चल रही थी, सुख सुविधाओं का अभाव था, कष्ट क्लेश की परिस्थिति थी, रोग की कोई परिस्थिति चल रही है घर में आपके, तो उसको यहाँ पर जो है वो सूर्य महाराज समाप्त करेंगे। मंगल की राशि में जाने पर एक प्रकार से जो अग्नि है, जो प्रकाश सूर्य की जो लाइट है, वो अग्नि का रूप धारण कर लेगी और वो अग्नि फिर चाहे पाचन तंत्र को सुदृढ़ करे या आपके कार्यों को आगे बढ़ने के लिए आपको ऊर्जा प्रदान करे, ये सब सूर्य महाराज के द्वारा यहाँ पर आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। तो सबसे पहले सूर्य महाराज क्या दिलाते हैं, व्यक्ति को मान सम्मान दिलाते हैं, समाज में पद प्रतिष्ठा दिलाते हैं। तो ये सब चीजें वृषभ राशि वालों को सूर्य की इस परिस्थिति से प्राप्त होती हुई नजर आएंगी।
अब पद प्रतिष्ठा का मतलब होता है कि गवर्नमेंट जॉब में है तो उसमें प्रमोशन मिल जाए, कोई इंक्रीमेंट फाइनेंशियल लग जाए, राजनीतिक क्षेत्र से है तो कोई नई पोस्ट आपको मिल सकती है, इलेक्शंस के लिए खड़े होने तो इलेक्शन में विजय श्री का पूर्ण रूप से यहाँ पर आपको आशीर्वाद मिलेगा, टिकट के लिए प्रयास कर रहे हैं तो टिकट वृषभ राशि वालों को मिल जाएगी। उसके अलावा जो गृहिणियाँ हैं, हाउसवाइफ हैं, कृषक हैं, एग्रीकल्चरिस्ट हैं, उनके लिए भी ये सूर्य की परिस्थिति बहुत उत्तम लाभ लेकर के आएगी। और यही वो समय है अगर आप कोई नया मकान बनाना चाहते हैं, ज़मीन खरीदना चाहते हैं, कोई फ्लैट में जाना चाहते हैं, कोई नई गाड़ी लेना चाहते हैं, तो सूर्य महाराज का ये जो प्रताप है, सूर्य महाराज की जो उच्च की परिस्थिति है, आपको हर तरह से आपके कामों को निकाल देगी। उसके अलावा ये परिस्थिति सूर्य की आपके लिए इस प्रकार से भी फायदा देगी कि कोई काम अगर आपका सरकार से अटका हुआ है, कोई परमिशन आपको लेनी है, कोई इंडस्ट्रीज खोलनी है, उसके लिए कोई पॉल्यूशन से रिलेटेड कोई है या कोई और भी कोई डॉक्यूमेंट्स के सरकार की तरफ से क्लियर होने हैं, तो वो सब क्लियर हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए मिलने वाली है। और हाउसवाइफ के लिए, गृहिणियों के लिए मैंने कहा ये बहुत उत्तम परिस्थिति यहाँ पर आपको प्राप्त होती हुई नजर आ रही। उसके पश्चात अगर मैं बुध ग्रह की बात करूँ तो वर्तमान में बुध ग्रह जो है अस्त भी रहेंगे और वक्री भी रहेंगे, मेष राशि में चले गए हैं, परंतु वापस फिर मीन राशि, नीच राशि में आ जाएंगे। आपके धन स्थान के स्वामी होते हैं और आपकी इंटेलिजेंस के स्वामी होते हैं। तो इस समय थोड़ा सा जो आपको ध्यान रखना है वो अपनी वाणी पर ध्यान रखना है। किसी को अनर्गल बात नहीं कहनी है, अपने दिल की बातें या अपने प्लानिंग किसी के साथ इस समय आपको शेयर नहीं करनी चाहिए। कोई नया कोई नया आप डॉक्यूमेंट साइन करें या कोई पत्राचार करें या कोई कम्युनिकेशन आप करें वर्तमान में, तो विशेष सावधानी इस समय वृषभ राशि वालों को बरतनी चाहिए, क्योंकि आपके जो धन स्थान के स्वामी हैं वो नीच राशि में गोचर कर रहे हैं, तो वाणी दोष हो जाता है। दूसरा, किसी को इस समय आपको उधार नहीं देना है, ना किसी से उधार इस समय वर्तमान में आपको लेना चाहिए। तो बुध जब तक मार्गी परिस्थिति में आगे मेष राशि में नहीं बढ़ जाते हैं तो आप तब तक इसमें धैर्य की परिस्थिति यहाँ पर बना के रखिए। शनि की परिस्थिति की वजह से जैसे मैंने कहा कर्म क्षेत्र के लिए बहुत उत्तम है, और ये उत्तम इसलिए भी देगा क्योंकि अब इसको मंगल का साथ मिल गया है। तो मंगल की ऊर्जा, मंगल का जो साहस है, मंगल का पराक्रम है, आपको वर्तमान में वृषभ राशि वालों को बहुत ऊंचाइयां इस महीने प्राप्त दिलाता हुआ नजर आएगा। राहु एकादश स्थान में बहुत उत्तम परिस्थिति होती है, बहुत लाभ व्यक्ति को दिलाता है और अचानक लाभ की परिस्थिति आपके जीवन में खड़ी कर देगा। राहु को यहाँ पर शुक्र का साथ भी मिलना है और बुध का साथ भी मिलना है, तो शेयर मार्केट, स्पेकुलेशन और लॉटरी या हो गया, फॉरवर्ड ट्रेडिंग होगा, इस तरह के व्यवसायों से वृषभ राशि वालों को लाभ मिलेगा। और शुक्र और राहु का संबंध जब होता है तो व्यक्ति किसी भी हद तक अपने प्रेम प्यार को प्राप्त करने के लिए गुजर जाता है। पार्टनरशिप में उसको इस प्रकार के लोग मिलते हैं जो बाहर की कंट्री से हों या दूसरे धर्म से हो, दूसरे रिलीजन से हो, और उनके सहयोग से व्यक्ति फिर बहुत लाभ कमाता है। राहु के पास दस सिर हैं, आप ये समझ लीजिए, जो आपकी थिंकिंग पावर है, जो आपकी सोचने की क्षमता है, वो इस समय बहुत नेक्स्ट लेवल पर रहने वाली है। बहुत ज़्यादा आपकी सोच इस समय होगी और इस सोच का परिणाम, जो प्लानिंग का परिणाम है, जो आप सोचेंगे इस समय, उसकी वजह से फिर आप आगे लाभ कमाते हुए नजर आएंगे। तो ये बहुत अच्छी परिस्थिति यहाँ पर देखने को मिल सकती है। सिर्फ थोड़ा सा आपको इस समय जो वर्तमान में वृषभ राशि वालों को अपने क्रोध पर, हिंसा पर या इस प्रकार का जो दुष्प्रवृत्ति होती है मन में, उससे दूर रहना है। किसी के प्रति हिंसक कार्रवाई करने से आपको बचना चाहिए वर्तमान में, क्योंकि मंगल और शनि की युति आपको राहु का शुक्र के साथ जो प्रभाव होता है तो व्यक्ति किसी भी एक्सटेंट तक अपने काम के लिए बढ़ जाता है। तो उसमें थोड़ा धैर्य और संयम आप वर्तमान में बना के रखिए। केतु पंचम भाव में मोक्ष की परिस्थितियाँ दिलाता है, इंटेलिजेंस व्यक्ति को दिलाता है, परंतु थोड़ा सा संतान की तरफ से चिंताएँ आपको इस समय वर्तमान में वृषभ राशि वालों को देखने को मिल सकती है। अन्यथा विदेश जाना है, हायर एजुकेशन के लिए आगे प्रयासरत करना है, तो उस सभी में ग्रहों की परिस्थिति बहुत उन्नत बनी हुई है। तो वृषभ राशि वाले बहुत अच्छा परिणाम अप्रैल के महीने में प्राप्त करेंगे और इसकी परिस्थितियों के कारण जो बनने वाले हैं, सूर्य की उच्च की परिस्थिति, शुक्र की उच्च की परिस्थिति और उसी के साथ साथ जो दश, जो दशम से दशम स्थान मंगल है, उसका संबंध शनि के साथ है। तो वृषभ राशि वालों के लिए ये महीना बहुत अच्छा है, चाहे वो फूड इंडस्ट्री से जो लोग जुड़े हैं, चाहे ग्लैमर वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, चाहे एक्टिंग, मॉडलिंग प्रोफेशन जो भी है, वृषभ राशि वालों को बहुत उत्तम लाभ देकर के जाएगा। तो ये था वृषभ राशि वालों के लिए अप्रैल के महीने का राशिफल। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.